गुद मॉरिंग, my dear students, आजे आपने 12 physics, chapter number 4, lecture number 11 पर आविया, अवे, lecture number 11 माँ आपने equation study करवानों छे, obtain the equation for force between two parallel current scaring wire, अवे, समझो, कि आपने पास से two parallel wires छे, right, अवे, two parallel wire माँ थी, हम समझे लिए, करण फ्लो थासे, तो एक करण फ्लो थासे, एना लिदे, एमना वच्चे, किटलू force apply थासे, ए आपने find out करवानों छे, तो पहली वस्तु एक एम समझे लिए, कि आपड़े two wires लिए, बराबर one and two wires लिए, बन्दे हम आपड़े same direction माँ current flow करिए, तो एमना वच्चे सों थासे, attraction थासे कि रिपल्जन थासे, तो according to the right hand rules, जो आपड़े upward direction माँ जो आपड़े thumb राखिये है, तो आपड़ी fill lens जे चे आपाजू inside जैसे, जे बाजू inside जैसे था साउट पोल बराबर जनरेट हसे, और बीजी बाजू निकर से, तो आपाजू not पोल जो जनरेट हसे, एज रिपल्जन थासे, एज रिपल्जन थासे, अपड़े जो थम जो आपड़े डाखिये है, तो magnetic fill lines आपाजू तमने इंसा तमने भी खबर पड़ से कि साउट अने नॉट वच्चे सों दस है अट्रेक्शन दस है इटले जो टू पैरलल वायर्ज होई और बनने माठी सेम डारेक्शन मा करन फ्लो थाई तो इमना वच्चे तमने अट्रेक्शन मल से है अनने अना थी उल्टू जो तमने अपोजिट ड जग्याय तमने impost अलसे अट्रेक्शन ही जगिए सों मल से है रिपशन मल से है आपणे समहज़वानी ट्राय करिये तो किटलू फोस एपलाई थास है ये current flow कितलो चै आई एए अने आई बी चै बनने वच्चे नू perpendicular distance ये टले के distance between the two parallel आपड़े wire ले लिये हैं तो ये distance कितलो चै D चै बराबर बनने वच्चे नू सोरी बनने वच्चे नू आपड़े distance ले ले तो parallel wire वच्चे नू आर प्लेस अट डिस्टन्स दी अपार्ट फ्रोम इच अदर एन आई-ए एन आई-बी करन फ्लोविंग फ्रोम देम सो एमाटी आई-ए अने आई-बी करन फ्लो जे छे बराबर ए पासाउट ठटो छे दध कंड़क्टर ए प्रोड्यूस दध मैगनेटिक फिल भी ए आई-ए माटी आपड़े करन फ्लो बराबर बटाविये अने एना लिदे मैगनेटिक फिल क्रियेट असे अने ए मैगनेटिक फिल सपोज तमने आजे बी कंड़क्टिंग वायर छे एना उपर किटली लाग से तो आपड़े हूँ बी वायर दाट इस बी ए लाट इस बी ए लाव हे दाट इस बी ए नाव थाट-एन रूल इस तब्लीक फिल कीतली आपड़े करन फिल के अने दाउन्डवर्ड़ बटावर्ड गंग थे अन्यमें ए बी एजए छे तमने डाउन्ड़ आपेलो छे ओके औवे युनिफर्म प अंड़क्टिंग तमारो सो आसे वेरी लॉंग वायर हसे हैं तो एनू इक्वेशन अकोडिंग टो दा एम्पीर रूल्स वी नो बी ए इक्वल टो म्यू जीरो आई अपॉन ट्वाइस पाई डी छे अने जो तमे थियरी मा जो जो सो तो एमा एक्वेशन तमने म्यू जीरो आपेलो छे अपॉन सो आपेलो छे टू पायार जेमा यहां आणी जग्या है बराबर डिस्टन्स तमारो केटलो छे डी छे एटले magnetic field produced to the wire A, डाट इस, डाट इस VA इक्वल टो μ्यू 0 I A अपॉन टू पाई डी अवे ए magnetic field मांजे छे बी वायर माँटी current flow थाई छे अने बी वायर माँटी current flow थातो होई तो एन लिदे magnetic force create थाई यह magnetic force नू इक्वेशन आपने खबर चे एफ इक्वल टो I L cross B F equal to sum I L cross B तो आपड़े हो कही सक्किये the conducting wire B carrying a current IB will experience a sideways force due to the field B and the direction of this force is towards the conductor A एडले अहियां जिये छे बराबर अहियां आपड़े जो ही है तो आपड़ो जो IB current जिये छे बराबर A magnetic field कौना माँ छे A wire नी magnetic field माँ छे अने ए रिजन ना लिदे एना उपर सो लाग से force applied हसे that force can be find out by F equal to I L cross B अवे F equal to I L cross B मा जरा जन रख जो current flow तमारो current flow जे छे तमारो B wire माँ छे एडले IB into L आव से IB into sum आव से L आव से cross यहां जे magnetic field जे छे first wire नू छे एडले sum आव से B आव से magnetic field अने current flow बनने तो perpendicular छे तमें जो ही सको आथ हमारो magnetic field B downward अने भी जो current flow अठवा तो length बराबर आ बनने सो छे perpendicular छे perpendicular हो एटले के theta 90 आई अने I L cross B मा cross multiplication मा sine 90 नी value किटली थे जेसे 1 थे जेसे अने sine 90 नी value जो 1 थे हैं तो आपड़ा पासे जे छे रही सो जैसे खबर I, B, L अने सो रही जैसे B अवे I, B, L, DA नी वाट करें तो तमें I, B, L, B, A मल से जे माँ B, A नी value आपड़े उपर लखे ली छे दे ले लिए Mu 0 I, A upon 2 pi D Mu 0 I, A upon 2 pi D ले ले चलो Mu 0 I, A upon 2 pi D ले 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 तो आपड़ा पासे F, B, A equal to 0 दे जैसे Mu 0 I, B, Mu 0 I, A upon 2 pi D लखे दिये तो Mu 0 I, A, I, B, L upon 2 pi D अभी जैसे तो that is the force, that is the force apply on a B wire due to the magnetic field of A wire तो F, B, A नी value Mu 0 I, A, I, B, L upon 2 pi D ले जैसे जो ही है It is a course possible to compete the force A due to the B एटले A, B पर force apply कर से यह नुचे For consideration similar to the above we can find the force F, A, B जे रीते F, B, A find out करे होते है रीते आपड़े F, A, B भी find out करी सक्या है हाँ, बट direction नी वाट करे है तो direction आना जी सो होसे है पर आब डिफरेंट direction मा होसे है So on a segment of L, A due to the current in a B it is equal to the magnitude of F, B, A but the direction towards हो हो होसे, B होसे है अभे, first मा तमने direction कही माले तो first मा जे छे, F, B, A नी direction जे छे, towards A छे तो में जो ही सको F, B, A नी direction छे, सुचे, towards A छे तो F, A, B नी direction towards हो होसे, B होसे है अभे, जो आपड़ो जे conducting wire B जे छे, ए आबाजो जवानो अने conducting wire A जे छे, B towards जवानो तो यहनो मतलब ए थे हो के बनने बच्चे सुचे, attraction तस है बनने बच्चे तमने सुचे, attraction तस है अने आपड़े यहू भी write down करी सक्ये है कि F, B, A equal to 100 है minus F, A, B आवसे है this is consistent with the Newton-Thirds law क्याम कि Newton-Thirds law we know every action have a equal and opposite reaction अभे, आना पर्थी आपड़े lastly हूँ के ही सक्ये है कि we have seen that above that the current flowing in the same direction attract each other जो same direction मा current flow थाई तो एक भी जाने attract कर से and one can show that the opposite directed current ripple इच अदर, एला opposite direction करन सो कर से, ripple कर से थस, parallel currents attract and anti-parallel currents सो आउसे, ripple अने एनू equation तमे खास जान रख जो mu 0 i a i b l upon 2 pi d right, so आ रीटे जे छे, आपड़े 2 parallel wire मा same direction मा current flow थस है, तो इना लीदे magnetic force केटलू create थस है, इनी value आपड़े find out करें, अभे आना पर्थी जे छे, आपड़े magnetic force नू, अठवा तो magnetic field नू, value भी find out करवानी छे, तो now next question उपर जीए, derive an expression for the force per unit length between two infinite long straight parallel connecting, अठवा तो parallel current carrying wires hands define 1 ampere, अन्ने इना पर्थी तमारे 1 ampere ने सो आपड़े चाहे, बराबर definition भी आपड़े चाहे, अभे currents per unit length हसे, तो unit length मांटे जे छे, L का जैसे divided मां जैसे, एटले, तमने force per unit length जे छे, एटले f by L, equal to equation सो आपसे, तो equal to equation अभी जैसे, mu 0, Ia, Ib upon 2 pi d, अभे मारे जे छे, 1 ampere मांटे definition लावी चे, तो 1 ampere मांटे मैं equation मा definition मांटे सूं करूं तो मारा पासे जे equation छे ए equation मा mu 0 नी suppose value बराबर मैं write down करूं, तो एक एटली छे 4 pi into 10 raise to minus 7 छे, ओके, नीचे दमारू केटलो छे 2 pi छे, एटले हम समझेला, 4 pi ने 2 pi जो cancel out ही हाई, तो ray केटलो जैसे 2 into 10 raise to minus 7 raise है, ओके, जरा समझे, उपर छे 4 pi into, बराबर mu 0 नी value छे 10 raise to minus 7 ने नीचे केटलो छे 2 pi छे तो pi pi cancel out करो, अने 2 ने भी cancel out करो, तो उपर केटलो रेज जैसे 2 into 10 raise to minus 7 हवे, बाकी नी remaining value मा, सपोज आपड़े m समझे लवके d नी value, सपोज आपड़े 1 ले लिए, करंट तो आपड़े unit राखोनों छे, एटला 1 1 ampere जाव से, एटले आपड़े हूके ही सके के जहरे two parallel wires माटी आपड़े किटलों राखे है खबर, तो 1 meter राखे है, अठवा तो unit distance आपड़े राखे है, तो इमना वच्चे जो force 2 into 10 raise to minus 7 newton जो प्रोड्यूस साई, तो आपड़े हूके ही सके के बन्ने माठी 1 ampere current flow था से, मैं सुँ जहरे two wires माटी आपड़े same current पास आउट करिया है, अने इमना वच्चे नू distance आपड़े सुँ राखे, unit राखे, अने ए टाए में इमना वच्चे नू attraction जो 2 into 10 raise to minus 7 जो मल है, तो आपड़े हूके ही सके के बन्ने माठी current flow केटलो थाई छे, 1 ampere थाई छे, यह हूँ आपड़े कही सके छे, so definition of 1 ampere आपड़े सु राइट डाउन करी सके, the ampere is the value of that steady current which when maintained in each of two wire long straight parallel conductors of a negligible cross section are placed 1 meter apart, पहली वस्तु है के तमारे जे wire लेवान हो छे, ये wire माठी current flow के वो थो जे, steady, steady ये तले के ये माठ चिंजीज नी था हूँ जो है, second thing बराबर ये आपड़े very long wire लिये, straight wire लिये, parallel लिये, और ये long wire नी comparison में ना cross section area ना आपड़े सु करी सके, negligible consider करी सके, and their place 1 meter apart in a vacuum would produce each of this conductor with a force of 2 into 10 raise to minus 7 newton per unit length of a meter that flow of a wire must be, must be 1 ampere, must be 1 ampere, so 1 ampere क्यारे flow थे लों के वासे हैं, के जहरे आपड़े very long straight parallel conducting wire लिये, अने any cross section area आपड़े निगलेजिबल consider करी हैं, अने बन्ने wire वाच्चे नो distance 1 meter apart राखे हैं, त्यारे 2 conductors वाच्चे 2 into 10 raise to minus 7 newton per meter जितलो सु हासे खबर, तो force applied थे लों हासे हैं, तो current किटलो flow थे लों हासे हैं, तो 1 ampere current flow थे लों हासे हैं, यह हूँ आपड़े कही सकिये छे हैं, तो 2 marksma भी न पूछाई सके हैं, पर 1 marksma definition माटे हैं, तमारे remember राखवा पर सें, ओके चालो, तो अवे, आ रीटे जे छे हैं, 2 parallel wires माटी कही रीटे force, magnetic force create थाई छें, यहनू आपड़े equation लाविया, जो आमाँ तमने कोई doubt अराई साई, तो तम्हें मने phone करी ने पूछी सको छो, I will definitely answer you, thank you very much, bye.